नमस्कार आप तमाम दर्सकों का स्वागत है कल सरकार ने ये प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा कि राजभवन और चुना आयोग दोनों उनकी नजर में सक के दाइरे में हैं लेकिन उस कहने के दोरान वो ये भी कह बैठे कि ये समय इसलिए दिया जा रहा है ताकि बीजेपी को तोड़ फोड़ करने का समय मिल सके सरकार की असल मंसा क्या है राजभवन पे सवाल उठाने का उसको हम बारीकी से समझेंगे और चुना आयोग कुछ महिने पहले तक जो निस्पक्ष था सरकार की नजर में आज अचानक कैसे बदनाम हो गया है हमारे साथ कॉंग्रेस की विधायक दिपिका पांडे सिंग है दिपिका जी क्यों भरोसा उठ गया राजभवन और चुना आयो देखिए हम लोग तंत्र में विश्वास करने वाले लोग हैं सम्विधान का सम्मान करते हैं और कोई भी सरकारी जो पद है उसकी गरिमा और मैतता को समझते हैं हम कहीं भी अव विश्वास जो है राजभवन पर महामई पर नहीं उठा रहे दोरोध बालुष लेकिन हम पर्णे जी आपको पीछली पीछे के दिनों में ले ले जाकर के कुछ याद करना आपको चाहेंगे डवल इंजन की सरकार थी और यहां पर महामई दौपदी मुड्मूजी थी डबल इंजिन की सरकार ने यहां के मूल वासियों अधिवासियों की जो जन भावना है उसकी अंदेखी करके CNT, SPT जैसे मामले पर बिल लाने का काम किया था जिसका सडक पे भी सब लोग विरोध कर रहे थे सदन में भी विपक्ष के सब लोग उसके बहुत पक्ष में नहीं थे फिर भी एहंकार में उस बिल को जो है राजबवन भीजा गया था तब भी केंद्र में भाजपा की सरकार थी लेकिन राजबवन का काम जो राज की जनता को संरक्षन देने का काम है जो सरकार है उसको भी संडरक्षन देने का काम है और साथ ही साथ विपक्ष की भावना है उनकी आवाजों को भी सुनने का काम राजभवन का होता है उस समय उस बिल को वापस कर दिया गया राजभवन के द्वारा और CNT SPT Act में जो लोगों की भावना के विपरीत जो किया जाए उसको रोकने का काम राजभवन ने किया था राजभवन की वो ताकत है और इस वजह से भी जारकन की जो जनता है वो कितना संबान करती है अभी हम लोगों की जो राश्पति है उनका या लोग सब को जाने हुई बात है लेकिन आज राजभवन के माध्यम से जो आने चाहिए वो सीधे ना आकर के एक राजनितिक शंशय और संकट जैसा माहौल राज में उत्पन किया जा रहा है यह हम लोग नहीं कर रहे हैं मेडिया भी कुछ हद तक जो ट्वीट्स हो रहे हैं या जो मेसेज़ेज लीक हो रहे हैं उस पर चल करके क्योंकि आसपास के राजियों में भाजपा के कारस्तानी को देखा गया हारी फिलाल के दिनों में दिल्ली में वो महल था महराश्रा में क्या हुआ इसलिए मीडिया भी उन ट्वीट्स को आधिकारिक वक्तवे समझ करके उस पर काम कर रही है हम लोगों को भी अपनी तयारी रखनी पढ़ रही है इस राज में एक आधिवासी मुख्यमंत्री है महा महीम को इस सरकार को जो पचास अधिक विधायकों के साथ पूर्ण बहुमत में और दो हजार उनीस में डबल इंजिन की सरकार होने के बावजूद जो एहंकारी सरकार चली उसके सामने एक महागडबंदन की सरकार को च करने का का मेरा चोटा-चोटा सवाल है जैसे आपने कहा कि अधिवासी मुख्यमंत्री का है और बहुत लोग प्रिये कोई भी सरकार लोग प्रिये होती है तब ही वह सरकार जार खंड में पांस साल का टेनियोर छोड़ दे तो हर बार यहां अधिवासी मुख्यमंत्री बने दूसरा मेरा सवाल है आप लोग कह रहे हैं कि मीडिया और कुछ बीजेपी के नेता भरम फैला रहे हैं तो मेरा सवाल है तो क्या अब मीडिया को फॉलो करके सरकार चलेगी क्या निसीकान दूबे को फॉलो करेगी सरकार और उसी के अनुसार एक्ट करेगी मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्थम्भ है मीडिया की एक बहुत जिम्मदारी पोन जो है भूमिका है और हम लोग मीडिया का बहुत सम्मान करते हैं लेकिन ये भी आज के यह हकीकत है कि गोदी मीडिया भी इसी समय में चल रहा है और कहीं कहीं कुछ लोग एक special agenda के साथ राज में है ऐसे messages को pass on किया जाता है वैसे खबरे बनाया जाती है और वैसे लोगों का आप देख रहोंगे बिहार में आपने देखा कि बड़े बड़े चैनलों के anchor जिनको लगातार हम लोग बताते रहें मेडिया की जो सकरातमक भूमिका है हम लोग भी कई बार अकबार खोलते हैं आप नियूस देखते हैं और जो पत्रकारिता के माध्यम से जो मुद्दे आते हैं उस पर भी हम लोग तुरंत काम करने का काम करते हैं मेडिया एक मार दर्शन का भी काम कर सकती है लेकिन आज अगर मेडिया एक क्या है ने शिकान दूबे जी क्या वो राजभवन के प्रवक्ता हैं क्या वो एडी के बहाफ पे बोलने के लिए उथराइजड हैं क्या वो सीबिया के बहाफ पे बोलने के लिए उथराइजड हैं लेकिन इस राज में यह सब हो रहा है आप ल तरवाजा खिड़ की सब मजबूत हो बाहर हमारी सुरक्षा बढ़ाई जाए तो इस तरह की तयारी क्योंकि इस देश में ऐसे examples सेट किये गए हैं आप मंत्रिप्रदेश में सरकार बदल गई महाराश्रा में सरकार बदल गई और किस तरीके से बदली और किन कारणों से बदली ये किसी से छुपा हुआ नहीं तो ये तो मेरा अधिकार है ये हम लोगों का अधिकार है सरकार का अधिकार है और ये सरकार की रक्षा की बात नहीं मुख्यमंत्री जीने बहुत साफ शब्दों में कहा है कि सत्ता में बने रहने का कोई लोब लालच नहीं है लेकिन सत्ता माध्यम है जन सेवा का और हमें इस राज की जनता ने बहुमत में सरकार की जिम्मेदारी दी है तो लोगतंद इस लोगतंद की सुरक्षा करना भी यह हमीं लोगों का दाइट यह तो मुख मंतरी का मानना पड़ेगा कि वो दूसरे स्टेट भी जाके आप लोगों को एक होटल में रख सकते थे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया वो कहें हमारे राज में है खुले रहेंगे विधायक जहां जिसको अपने घर में रहें वो तो उनका काबिल्य तारीफ बात है लेकिन बात बात में ऐसा लगता है कि जो सत्ता पक्ष के व जो दिया है जोर के भी इस खिल पे जादा बिस्वास हो लिए इस राज में अगर कोई राजनितिक संकट या संशय की स्किती है और जो सरकार आज है पूर्ण बहुमत की सरकार है महागडबंदन के एक बहुत मजबूत सरकार है उसके बावजूद सवा तीन करोड जंता कि इस संशय पर से जो है बादल हटाया जाए इसमें पटाक शेप किया जाए जो सरकार जंता का काम कर रही है उसको जंता के हितों का काम कर रही है उसको उस काम को जिस बात के लिए सरकार बनी है उन कामों को करने दिया जाए जैसे बीजेपी कई बार कई मुदों में नाली में पानी नहीं है, कॉंग्रेस जिम्हेदार है, हवा नहीं चल रही है, उसी तरीके का politics आप लोग भी करने लगे हैं, जनता को भरमा रहे हैं, सारे political party, आप ये मामला चुना आयोक से जुड़ा है, लीज खनन का मुद्दा है, इसमें बीजेपी का आप नाम इसलिए ले रहे ताकि आपके समर्थक सोचे कि हाँ सच मुझ बीजेपी कर रही है कुछ, बीजेपी करती है आम तवर पे, इसका मतलब ये नहीं कि कर रही है, या आप ऐसा बता रहा है कि पांच राज्यों में हुआ है, इसलिए ये जवाब दे सकते हैं, आप मुझे बताइए पांडे जी, आप तो बड़े जहां भाजपा का राज्य है, आज बिहार में अचानक से चापे कैसे पढ़ने लगे, आज क्यों जारखन में ये परिस्तिती है, क्यों बंगाल पर दबाव बनाया जा रहा है, क्यों राजस्तान में संप्रदाइक महल बनाने की प्रयास की जा रही है, इसमें कहीं कोई दो तक एजेनसीज को ताकि लोगों को एक के बाद दूसरे लेवल पर या विश्वास रहे कि अगर मुझे यहां नयाई नहीं मिला है तो मुझे अगले दर्वाज़े पर नयाई मिलेगा दूसरे दर्वाज़े पर नहीं मिला तो तीसरा दर्वाज़ा हमारा खुला था लेकिन आज इन सभी संस्थानों को systematically ध्वस्त किया जा रहा है और इस पर अगर जनता का अविश्वास बढ़ रहा है या नेदाओं का अविश्वास या मीडिया सवाल करने लगी है तो कहीं न कहीं तो कुछ गलत होगा अब यह कहने का मतलब आप यह करें कि हमारा देश वर्तवान में इस स्थिति में चला गया है कि जहां लास्ट सुप्रीम कोट पे भी विश्वास नहीं रहा हाई कोट पे भी विश्वास नहीं रहा है आप पहले EDCBI और IT की बात करें ना जुडिशरी तो एक और जो बहुत मह नहीं चल रहा है जो मामला बिल्किस बानों का आया उसमें आपने देखा होगा कि कई सारे पदाधी कारी कह रहे है तो मैं सम्मानित कोट पर मैं आज भी मानती हूं कि यह देश में सम्विदान की रक्षा होनी चाहिए लोकतंत्र बचना चाहिए कहीं अगर कोई गरबड़ का राजपाट चले यह प्रयास हो रहा है उसके लिए चंद कॉर्परेट घरानों को कैसे मजबूत किया जा रहा है और बाकी विरवस्ता को कैसे द्वस्त किया जा रहा है उसके हम सब आप हम सब गवा हैं आज हम इस बात को माने ना माने लेकिन आगे आने वाली प्रीडिय कि आखिर हम लोग क्या कर रहे थे उस अगर जनता तो हमारी मुर्ख नहीं है अगर बीजेपी गलत कर रही है तो जनता उनको भी सबक सिखाएगी वो तो ऐसा नहीं है कि अब आएं है तो अमर हो गए उनकी सरकार हमेशा रहेगी तो जनता को आप डिक्टेट या कम्मिनिकेट क्यों नहीं कर पा रहे है उस तरीके से कि देखिए आज बीजेपी है इस वज़े से ऐसे यसी चीज़े हो रही है और ये बढ़े गादी नो देखिए ये मुझे आप बताईए कि आखिर विपक्ष की बातों को विपक्ष में मैं केंद्र के हिसाब से कह रही हूँ कि राज में हम लोग सत्ता में हैं लेकिन केंद्र में हम लोग के हिसाब से हम लोग विपक्ष में हैं तो आखिर क्यों विपक्ष की बातों को क्या देश में मह बहुत कम दिखाता है और लगातार कॉंग्रेस के लोग मेंगाई और बेरोजगारी को लेकर हर दिन कारिकरम कर रहे हैं सडकों पर है आने वाले दिनों में करिब डेड़ सो दिनों का पद्यात्रा आदेने राहूल गांदी जी भारत जोड़ो जो पद्यात्रा है वो कन्या कमारी से लेके कश्मीर तक चलाएंगे ये हमारे कारिकरमों को आप ना बताएं ना दिखाएं लेकिन जनता जिस तकलीव स गुजर रही है उसको तो दिखाने का काम करें आज माली जी राजनितिक संकट है तो क्या हमारे काम पर उसका प्रभाव नहीं पड़ रहा हमारा चेत्र यहां से आठ गंटे की दूरी पर है हमारे हां कल एक CRPF की जवान देश की सेवा करते करते हैं उनका देहान थो गया उ तो हमारे छेत्र में हमारे रहने से उन चीजों पर जनता को के बीच होना हमारा ज़रूरी है लेकिन आज हम सब रांची बैठे हैं आने वाले दिनों में अगर राजपाल महुदे महामहीम अगर इस पर संशे बरकरार रखते हैं अगर इसी से इसी और चुनाव आयोग ने अगर कोई निर्ने दिया है तो अगर राज भवन आया है लिकाफा आया है नहीं आया है इस पे कोई मनतब ले रहे हैं कुछ आगे बाद बढ़ रही है राज भवन से इस बात का औप चारिक तौर पर जो भी कारवाई हो रही है के जानना चाहती है हमारे भविषक की भी बात है, इस राजी की भविषक की बात है, अभी इस साली तो रोजगार को लेकर की आपने देखा JPSC के लगातार परिक्षा हो रही है, कई सारी बहालिया निकाली जा रही है, बच्चे फॉर्म के लब करना शुरू की हैं अभी लगातार कई सारे ऐसे मुद्धे हैं जिन पर काम चल रहा है और आने वाले दिनों बे उस पर जरूर सकरात्मक घोशना हो चाहे उबीसी रिजवेशन की बात हो चाहे और ना अनुबंदित कर्मियों के निदान की बात हो रोजगार की अफसर विशेश करके जो क्रियेट करने की बात हो इन सब चीजों पर हम लोग काम कर रहे हैं तो इस सकरात्मक काम क्यों नहीं देख पा रहे हैं भाजपा की लोग और ये अस्थिर्था का मौहल बनाने का क्या कारण है अस्थिर्था आप लोग जब बार बार बोलती है तो सक होता है अस्थिर्था कैसे आएगी सरकार के पास 50 से अधिक विदाएग समर्थन में अगर हेमन जी पे कोई मामला बनता है माल लेजे जैसे गडवन्धन कह रही है कि कोई पिपुल रिपरजेंस अएक्ट में कहीं से ऐसा नहीं हो सकता सदस्ता जासा आप कहा रहे है कि हमारे पक्षम एजेंसिया नहीं है बीजेपी करवा रही है कुछ में तो भी मुख मंत्री पे आएगा तो भी 50 से अधिक विधायक है तो भी सरकार तो तटस्त रहेगी किसी भी अवस्ता में फिर अइस्तिर अस्तिर बोल के थोड़ा सा वीकनेस लगता है वीकनेस की कहीं कोई बात नहीं यह हमारा अधिकार है कि हम अपनी सुरक्षा पूरी मजबूती के साथ करें शब्द डालने से होगा नहीं यह हमारा अधिकार है हम लोग इस काम को कर रहे है जो भी निर्ने है क्या आपको नहीं लगता कि राजभवन को उसको जल से जल कम्मिनिकेट कर देना चाहिए यह बेवजा की बयान बाजी बेवजा का एक दूसरे पे अरगल आरोप लगाना आरोप प्रते आरोप सब चल रहा है यह तो नेताओं का आदत होता है राजभवन के तरफ से तो कोई टिपनी नहीं आई है इसी के तरफ से कोई टिपनी नहीं आई अगर मीडिया पक्षपात पूर्ण हो जाए नेता अपने जिम्मेदारियों को ना समझे जुडिशियरी पर लोग शंका उठाने लगे और जो हमारे लोकतंत का बेस है उसको अगर हम लोग हिलाएंगे बोलेंगे कि यह आदत है यह नहीं होना चाहिए, जिम्मेदार नेता भीी इस देश में रहें अब भी ऐसा नहीं है कि नेताओं की संख्या में कमी है लेकिन कुछ गयर जिम्मेदार लोग सब कुछ पर हावी हो करके भाजपा के अन्य नेताओं उसके पास से तो कोई बयान में आ रहा कि आनि निशिकान जी को आधर्निया प्रदान मंत्री जी ने ऑथराइस कर दिया है कि राजभवन से भी कोई मेसेज होगा तो आप ही डालेंगे भाजपा प्रदेश की तरफ से अगर कोई मेसेज देना है तो भी वही देंगे ED की भी जानकारी वही देंगे CBI की भी जानकारी तो जो गैर जिम्मेदार लोग है उस पर तुरंत लगाम लगाना चाहिए और राजभवन को इसका संग्यान लेना चाहिए कि आखिर जो काम राजभवन का है जो सूचना है अगर कुछ है भी अगर ऐसा तो जो राजभवन के माध्यम से आना चाहिए वो ऐसे लोग सड़क चौक चौराय पर कैसे चट जाता रहे हैं लग दिपिका जी कह रही है कि एक BJP का नेता पूरा भरम फैलाता है और सारा मीडिया भरम फैलाती है और सब पीछे पड़ जाता है मैं मीडिया पर बिल्कुल नहीं कुछ कह रही हूं गोधी मीडिया की बात जरूर आजस देश में इसकान दूबे को फालो ही क्यों करते हैं लिखने दीजिए क्या लिख लेंगे मैं उनको फालो नहीं करती है कुछ भी लिख रहा है कोई गलत अगर कर रहा है तो उस पर लगाम लगाना भी जरूरी है क्योंकि आज अगर कोई गलत कर रहा है उसके उस पर अगर लगाम नहीं लगा जाए तो बहुत बड़ा नासूर हो सकता है यह लगाम लगाने का काम भाजबा के शिर्षनेताओं का है और राजभवन की बातों को अगर वो लीक कर रहे हैं किस हैसियत से वो इस काम को कर रहे हैं उस पर लगाम लगाना महामाहिम का दाइत तो है हम उनसे आगरा करते हैं कि आप अपनी चुप़ी को तोड़े और यह जो महौल इस राजवें बनाया जा रहा है जो संरक्षन सरकार को मिलने चाहिए उस संरक्षन को हम लोगों को देते हुए इस पूरे मामले का पटाक शेप करें है कि अगर 10 दिनों तक यह लिफापा नहीं खुला तो 10 दिनों तक आप लोग यहीं रहें मेडिया से मैं निवेदन करती हूँ कि कृपया ऐसे hypothetical situations पर discussion बंद करें जो जमीनी सच्चा ही है अगर हम अच्छा काम कर रहे हैं तो अच्छा बताएं कहीं हमारी कमी है तो वो दिखाएं इस राज में अगर कहीं कोई कमी है अगर आपके अच्छे फैसले को सभी अच्छा बता रहे हैं कि आपने पेंसन दिया इसी के तराफ से कोई फैसला नहीं आया तो भी यह चलता रहे है यह सब को चब मानिया राजपर महदे के हाथ में है कि यह situation से हम लोगों को कब उबारते हैं हम लोगों को भी पिकनिक का कोई शौक नहीं हमें इससे बहतर काम काज है हमारी राजनितिक जो जिम्मेदारियां उसके अलावा पारिवारिक जिम्मेदारियां भी हैं वीकेंड पर कभी कभी तो हम लोग मित्रों के साथ होते हैं लेकिन हर कोई चाहता है कि अपने परिवार के साथ हो बच्चों की छुट्टी होती है पती घर में होते हैं तो हमारी विक्षा होती है कि हम लोग अपने मन स अपने मन मुताबिक वीकेंड मनाएं, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग जो प्रोफेशनल सर्कल में हैं, उनके साथ कुछ समय व्यतीत कर दें, यह हमारा कोई शौक नहीं है, जो हम आज कर रहे हैं, लेकिन हमें बात दिखिया गया है, इस राज में भाजपा के द्वारा, कि हम लोग जो है, अपने प्रायटीज को छोड़ करके, इस राज के हित में जो काम करने वाले, होने वाली चीज़े हैं, उनको छोड़ करके, इस लेजर को भी हम लोग रांची में पॉसिबल करें। जोड़ी चुप चाप से ऐसा कुछ कर देता है, जो हैरानी में डाल देता है, अपने घर में चोरी होती है, चोर को पकड़ने की जगा, खुद को बताते हैं कि हम कलपरीट हो गया है, या फिर दूसरे को बताते हैं कि नहीं, यह तो कमजोड थे या अमुख काम से, ऐसे लो इसा सोचा करने को, तो क्यों किया, जब तक आपने ताओं से सवाल नहीं करेंगे, इसी तरह सत्ता और विपक्ष्चा कोई भी दल हो, आपको अपने बातों में उल्जाती रहेगी, और आपका भी अजेंसियों पर से धीरे धीरे विश्वास उठता चला जाएगा, आप कल एक अनन्द विद्यमंदर स्कूल, एक CVSC-affiliated English Medium Code School है, हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं